हाँ तो स्टूडेंट्स अब आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4। अब देखो इसके बाद के क्वेश्चन है बिल्कुल आपको यहाँ पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर पता होना चाहिए उसके लिए, ठीक है। जैसे फर्स्ट कह रहा है start, S T A R T, start. एक सेकेंड, थर्ड तो कर लिया ना, फोर्थ, हाँ। स्टार्ट को कोड जो दे रखा है वो क्या दे रखा है हमें, U Q E M Z. Excel का कोड क्या दे रखा है, E X C E L. G U G Z R. आपको किसका बताना है, पैनिक का। अब जब भी डबल होते हैं तो मैंने आपको एग्जाम्पल में सिखाया था, हम तीसरा उनके हिंट से बना सकते हैं, बट पॉइंट है कि जैसे ये डबल ई आ रहा है तो इन दोनों का वर्ड सेम होना चाहिए था, तब हम इनकी जगह इन ऑर्डर को यूज कर लेते इस कोड को, लेकिन ऐसा नहीं है तो फिर हमें ऑर्डर बनाना पड़ेगा। जैसे स्टार्ट लिखा हुआ है तो स्टार्ट का ऑर्डर क्या है आपको पता होना चाहिए, R S T one twenty, twenty one seventeen O P Q five thirteen Z twenty. अब आप देखो इसमें कितने इंक्रीज हो रहे हैं, प्लस टू इंक्रीज हो रहे हैं। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ तो माइनस थ्री हो रहा है, और एक मिनट नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, यहाँ टू इंक्रीज हो रहे हैं, फिर ट्वेंटी से सेवनटीन के यहाँ माइनस थ्री हो रहा है, वन यहाँ प्लस फोर हो रहा है, एटीन फिर माइनस फाइव हो रहा है, फिर प्लस सिक्स हो रहा है। अब आप थोड़ा सा नोट करना है इस चीज को, यहाँ पर two three four five six plus minus plus minus plus, समझ गए। यहाँ भी यही चीज फॉलो अगर हो रही है तो सेम फंडा अपन इसके लिए लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ देखो seven twenty one seven twenty six eighteen, अब देखो यहाँ five six seven plus two minus three plus four minus five. अब आप कहोगे सर माइनस फाइव कैसे हो रहा है, फाइव कम कर दिए इसने ना, फाइव कम करके तो हम पीछे से अल्फाबेट पर, पीछे से आपकी जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर है उस पर पहुंच जाएंगे ट्वेंटी सिक्स पर। यहाँ भी यही करो आप, plus two minus three plus four two three four five और सिक्स। समझ में आ गया कैसे लिख रहा हूं मैं, two three four five six plus minus plus minus plus, simple. तो क्या करना है, पी वाला नंबर कौन सा है आपके पास, sixteen one and nine three add करो, सिक्सटीन एंड टू करोगे कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा आपके पास। वन में से माइनस थ्री करना है तो ध्यान देना, वन में से हम माइनस थ्री करेंगे तो आपको कैसे पहुंचना है इस वैल्यू तक, वन जैसे यहां पर देखो इस सेम वैल्यू इस कंसेप्ट से सिखाता हूं मैं आपको, है ना, कहाँ गया, ट्वेंटी सिक्स था, या फिर ये वाला देख लो आप, कौन सा वाला था, एक नंबर था ना वाला अल्फाबेट वाला, ट्वेंटी सिक्स वाला, हाँ फाइव कम करते, जैसे मैं फाइव कम करूंगा तो जस्ट ट्वेंटी सिक्स वाले पर पहुंच जाऊंगा ना। यहां पर भी ये करो, वन कम कर दो, है ना, ट्वेंटी सिक्स कम कर दो, पीछे चल रहा हूं मैं अल्फाबेट में, वन कम कर दिया मैंने, ट्वेंटी सिक्स कम कर दिया मैंने, ट्वेंटी फाइव कम कर दिया। अब कौन से स्टेज पर हूँ, ट्वेंटी फोर की स्टेज पर हूँ। समझ में आया? फोर प्लस फोर्टीन एटीन है, नाइन में से फाइव किया तो फोर, थ्री प्लस सिक्स नाइन। अब इनका नंबर लिख दो, एटीन कौन से नंबर पे होता है आपके पास, आर एस टी। ट्वेंटी फोर कौन से नंबर पर होता है आपके पास, ट्वेंटी फोर में आ जाता है आपके पास एक्स। एटीन कौन से नंबर पर होता है, आर। फोर कौन से नंबर पर, डी। नाइन नंबर पर कौन सा होता है, आई। तो देख रहे हो आपको इनको देख के नंबर पता होना चाहिए, नंबर को देख के अल्फाबेट पता होना चाहिए, ठीक है।